जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbgChannel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे B A B Com B S C B B A B C A B H S C first year result के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सब स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं कि B A B Com B S C B B A B C A B H S C first year के रिजल्ट कब आएंगे। तो मैंने सोचा एक कंप्लीट वीडियो मैं बना देता हूं जिसमें मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि किस यूनिवर्सिटी के द्वारा रिजल्ट आ चुके हैं और बाकी की यूनिवर्सिटी जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं उनके रिजल्ट कब तक आ जाएंगे। सारी जानकारी को देखेंगे वीडियो के माध्यम से। वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर अगर मैं आपको सबसे पहले बताऊं रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी के बारे में बात करें, जबलपुर में स्थित है। ठीक है, यहाँ पर हम मध्य प्रदेश की यूनिवर्सिटी के बारे में बात कर रहे हैं और बाकी के यूनिवर्सिटी के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे लास्ट में। ठीक है, तो रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी के बारे में बात कर रहे हैं, जिनके रिजल्ट आ चुके हैं वो हैं बीकॉम, ठीक है, बीकॉम का आ गया है, बीसीए फ़र्स्ट ईयर का आ गया है और बीबीए फ़र्स्ट ईयर का आ गया है। तो रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी के ये तीन रिजल्ट हैं फ़र्स्ट ईयर के जो जारी किए गए हैं और कोई भी यहाँ पर रिजल्ट नहीं आया है। इसके बाद अगर हम बात करें एमसीबी यूनिवर्सिटी की, महाराज छत्रसाल बुंदेल-, बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी है जो कि छतरपुर में स्थित है, इनके भी रिजल्ट आ गए हैं। यहाँ पर लगभग इनके पाँच छः छः रिजल्ट आए हैं, जो कि बीसी का रिजल्ट आ गया है। ठीक है, इसके बाद बीएचएससी का रिजल्ट आ गया है, इसके बाद में बीबीए का रिजल्ट आ गया है। फ़र्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं हम। बीएससी प्राइवेट का आया है, केवल बीएससी प्राइवेट का आ गया है। और यहाँ पर इसके बाद में अगर हम बात करें बीकॉम की, तो बीकॉम का आ गया है, रेगुलर का और प्राइवेट दोनों का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो एमसीबी यूनिवर्सिटी के द्वारा एक दो तीन चार पाँच पाँच रिजल्ट हैं यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं। ठीक है, इसके बाद में अगर हम एक और यूनिवर्सिटी है जिसकी बात करें तो उसके भी रिजल्ट हैं जारी किए गए हैं। देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी है, ठीक है, इसको मैं मिटा देता हूँ। देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी है जिसके रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी इंदौर में स्थित है, इसके रिजल्ट आ गए हैं। बीबीए का जो बीबीए फ़र्स्ट ईयर इसका आ गया है, बीएचएससी फ़र्स्ट ईयर का रिजल्ट आ गया है, बीसीए फ़र्स्ट ईयर का रिजल्ट आ गया है और बीए का भी रिजल्ट आ गया है। लेकिन बीए में केवल किसका आया है, मास कम्युनिकेशन का रिजल्ट जारी किया गया है और कोई सा रिजल्ट जारी नहीं किया गया। तो फ़र्स्ट ईयर के रिजल्ट हैं जो कि केवल और केवल तीन यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किए गए हैं। नंबर एक पर आती है जो कि रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी, नंबर दो पर आती है एमसीबी यूनिवर्सिटी, नंबर तीन पर आती है देवी अहिल्याबाई यूनिवर्सिटी। ये तीन यूनिवर्सिटी के रिजल्ट जारी किए गए हैं और कोई भी यूनिवर्सिटी के रिजल्ट जारी नहीं किए गए। यहाँ पर हो गई रिजल्ट के बारे में बात। और जो रिजल्ट की लिस्ट मैंने आपको बताई है वो बताई है मैंने अट्ठाईस सितंबर तक। अट्ठाईस सितंबर तक जो भी रिजल्ट जारी किए हैं उनकी रिजल्ट की जो लिस्ट है वो मैंने आपको बता दी है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो रिजल्ट हैं वो नहीं आए हैं जिन यूनिवर्सिटी के द्वारा, उनके रिजल्ट कब तक जारी किए जाएंगे। तो दोस्तों एक आर्टिकल आया था न्यूज़पेपर में, उसमें क्लियर मेंशन किया गया था कि इस बार जो रिजल्ट लेट हो रहे हैं वो एनईपी की वजह से हो रहे हैं, यानी कि आपको पता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू किया गया, इस वजह से इनके रिजल्ट थोड़े लेट हो रहे हैं, जो कि डिक्लेयर हो रहे हैं, इनकी कॉपी चेक करने में टाइम लग रहा है। अब बाकी के जो यूनिवर्सिटी के रिजल्ट हैं, जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं, उनके ज़्यादातर रिजल्ट हैं अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आने की संभावना है। अगर अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आ जाएंगे ज़्यादातर यूनिवर्सिटी के, लेकिन 3 से 4 यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जैसा कि हमारी APSU university है, CUC university, इनके रिजल्ट नवंबर में जारी किए जाएंगे। दोनों यूनिवर्सिटी के नाम लेकर मैं आपको बता रहा हूँ, इनके रिजल्ट समथिंग नवंबर में आएंगे। और बाकी के जो यूनिवर्सिटी के रिजल्ट हैं दोस्तों, यहाँ पर जो बाकी के यूनिवर्सिटी के रिजल्ट हैं लगभग लगभग लास्ट अक्टूबर, जी हाँ दोस्तों लास्ट अक्टूबर तक आ जाएंगे ज़्यादातर फ़र्स्ट ईयर के रिजल्ट, ठीक है। तो अब नवंबर नहीं जाएगा, अक्टूबर में ही आपके सभी रिजल्ट आ जाएंगे। सितंबर में इसलिए रिजल्ट नहीं आ पाएंगे क्योंकि छुट्टियाँ हो गई हैं काफ़ी ज़्यादा, आपको पता है। तो अक्टूबर में हमारे लास्ट अक्टूबर तक सभी रिजल्ट आ जाएंगे। तो ये थी इन्फॉर्मेशन रिजल्ट के बारे में। जो रिजल्ट आ गए हैं उनकी भी मैंने लिस्ट बता दी, जो रिजल्ट नहीं आए उनके कब तक आ जाएंगे उनकी भी मैंने आपको जानकारी दे दी है। तो ये थी जानकारी जो आपके लिए जानना ज़रूरी था। वीडियो को शेयर कर देना सभी के साथ में। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय।